नहाते समय मात्र ये एक नियम अपना लीजिए और यकीन मानिए आपके शरीर से बुढ़ापा कोसों दूर रहेगा, आपकी उम्र थम जाएगी और शरीर को मिलेंगे अद्भुत लाभ। चलिए जानते हैं कि कौन सा है ये नियम। उम्मीद करती हूँ आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आएगी। जानकारी अच्छी लगे तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए आज की इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। ये तो आप सभी जानते हैं कि हमें हमारे शरीर को डिटॉक्स करने की ज़रूरत होती है, यानी कि बॉडी से अगर टॉक्सिन्स को बाहर निकालना है, शरीर को डिटॉक्स करना है, तो कुछ ऐसे काम करने होंगे जिससे कि हमारा शरीर साफ हो सके। तो इसमें कुछ बेसिकली काम होते हैं कि आप कोई लिक्विड या कोई ग्रीन जूस पी करके अपनी बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं। दूसरा तरीका होता है कि आप एक्सरसाइज के थ्रू अपनी बॉडी पर जो पसीना आता है, यानी कि जो स्वेटिंग होती है, उसके थ्रू बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई थेरेपी ले सकते हैं, एनिमा ले सकते हैं, जैसे कि उसके थ्रू अपनी बॉडी को डिटॉक्स कर सकते हैं। एक तरीका होता है स्किन के द्वारा अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना, यानी कि हमारी जो ये स्किन है, त्वचा है, ये भी सांस लेती है। इसमें छोटे-छोटे जो सेल्स होती हैं, जो छोटे-छोटे छेद होते हैं, छिद्र होते हैं, वो भी आपकी बॉडी से पसीने को बाहर निकालते हैं और जो बाहर की गंदगी है या जो टॉक्सिन्स हैं उसको एब्जॉर्ब भी करते हैं। तो समय-समय पर उन्हें निकालना बहुत ज़रूरी है और ये काम आप सिर्फ नहाते समय कर सकते हैं। तो आज आपको एक ऐसा नियम बताऊंगी जिसका इस्तेमाल करने से आपके शरीर से सारे टॉक्सिन्स बहुत आसानी से बाहर निकल जाएंगे, आपकी जो त्वचा है वो एकदम आराम से निखरेगी, साफ होगी, शरीर को बहुत लाभ मिलेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको मार्केट से लेकर के आना रीठा, वही रीठा जिसका इस्तेमाल अक्सर जो है आपका शैम्पू बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो ये रीठा आपने मार्केट से लेकर के आना है। साथ में आपको लेनी है मुल्तानी मिट्टी। इसके अलावा आपको चाहिए सिकाकाई। ये क्या काम करेंगे, जो आपके शैम्पू बनाने में चीज़ इस्तेमाल होती है, रीठा और सिकाकाई बेसिकली आपके शैम्पू बनाने में इस्तेमाल होते हैं। ये झाग बनाने का हल्का सा काम करते हैं, क्योंकि हम साबुन क्यों लगाते हैं, हमें लगता है कि साबुन लगाने से बॉडी के टॉक्सिन्स निकलते हैं, गंदगी साफ होती है। तो क्योंकि साबुन के अंदर काफ़ी अधिक मात्रा में कास्टिक सोडा होता है, वो स्किन को हार्म करता है। पर अगर आप रीठा, सिकाकाई और मुल्तानी मिट्टी, इन तीनों चीज़ों को मार्केट से लेकर के आएँ और इन्हें पीस कर बराबर मात्रा में लेकर के एक पाउडर बना करके किसी डब्बे में भर के रख लें। अब आपने क्या करना है, इसमें से आपने एक चम्मच ये पाउडर लेना है और इसमें ताज़ा या तो दूध मिला लें या गुलाब जल मिला लें या तो सादा पानी मिला लें। और अपने नहाते समय सबसे पहले बालों से लेकर के अपने पूरे शरीर पर आपने इससे लेपन करना है, लेप लगाना है, रगड़ना है, स्क्रबिंग करनी है अपनी, और धीरे-धीरे हाथों से करनी है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि रोज़ाना आपके पास इतना समय होगा कि आप ये काम कर सकें, पर कम से कम हफ्ते में एक दिन, संडे के दिन ही आप इस काम को कीजिए, लेकिन ज़रूर कीजिए, क्योंकि शरीर से टॉक्सिन्स का निकलना, त्वचा से टॉक्सिन्स का निकलना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अगर वो ठीक से सांस नहीं ले पाएगी, चीज़ों को एब्जॉर्ब करना, एग्जॉस्ट करना नहीं कर पाएगी, तो आप ये सोचिए कि हमारी जो स्किन है ये ब्रीथ करती है, सांस लेती है, तो अगर आपके ही मुंह पर मास्क लगा दिए जाएँ तीन चार, इसमें ही अवरोध कर दिया जाए तो सांस लेने में आपको तकलीफ होगी। वैसे ही अगर इसमें टॉक्सिन्स इकट्ठे हो जाएंगे स्किन में तो इसको भी सांस लेने में तकलीफ होती है। तो अगर आप हफ्ते में जो है सिर्फ एक बार इस लेप को बना करके अपने पास रखिए और एक चम्मच लीजिए, इसमें दूध, गुलाब जल या पानी कुछ भी मिक्स कीजिए, इसका थोड़ा गाढ़ा सा लेप सा बनाइए, पूरे शरीर पर स्क्रबिंग कीजिए इससे और पाँच सात मिनट बॉडी पर छोड़िए और उसके बाद ताज़े पानी से, गुनगुने पानी से जैसे भी आप नहाते हैं नहा लीजिएगा। ऐसा करने से आपके शरीर के अंदर जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं वो निकल जाते हैं इस प्रक्रिया के द्वारा। दूसरा, आपका चेहरा निखरता है, बाल अच्छे होते हैं, स्किन अच्छी होती है। इसके अलावा अगर आप बहुत लंबे समय से दांत, खाज, खुजली की समस्या से परेशान हैं तो उसमें भी आपको लाभ मिलता है। आप सोचेंगे रोज़ साबुन से तो नहाते ही हैं तो स्वच्छ तो हम हो ही जाते हैं, पर अगर वाकई आप स्वच्छ हो जाते हैं तो अपने टॉवल को ध्यान से देखिए। हफ्ते भर टॉवल इस्तेमाल करने के बाद अगर आप इतने स्वच्छ हो गए हैं तो आपका टॉवल काला क्यों पड़ जाता है? उसका रीज़न है कि साबुन जो है आपकी बॉडी से टॉक्सिन्स नहीं निकाल रही है, वो सिर्फ आपको स्मेल दे रही है और आपकी स्किन को हार्म कर रही है। तो पहले के ज़माने से ही, यानी कि हमारे आयुर्वेद में पुराने समय से ही ये प्रक्रिया रखी गई है कि उबटन लगाया जाता था शरीर पर, लेपन किया जाता था, जिससे कि बॉडी के टॉक्सिन्स निकलते थे। तो आप भी इस कार्य को कर सकते हैं बहुत आसानी से। संडे के दिन एक बार कीजिएगा और आपने एक दिन मेहनत करनी है, बस बना के रखना है और हफ्ते में एक बार आपने संडे के दिन इसका इस्तेमाल करना है। इतना करने मात्र से आपके शरीर को बहुत लाभ मिलते हैं, आपकी स्किन ग्लो करने लगती है और बुढ़ापा शरीर से कोसों दूर रहता है। यकीन मानिए इस छोटे से को काम को करने मात्र से आपके शरीर को बहुत लाभ मिलते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए फिर मिलूंगी किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बेहद ख्याल रखिए और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.